नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो central news. मैं हूं बबली भाटिया। अब खबरें विस्तार से। देश में पिछले चौबीस घंटे में कोविड उन्नीस के रिकॉर्ड पिचहत्तर हजार से ज्यादा मामले मिले हैं, जिससे देश में गुरुवार को कुल संक्रमितों की संख्या तैंतीस लाख के पार चली गई। वहीं अब तक इस खतरनाक वायरस के संक्रमण से मुक्त हो चुके लोगों की संख्या पच्चीस लाख पार कर चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में रिकॉर्ड पचहत्तर हजार सात सौ साठ नए मामले सामने आए हैं, जिससे संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर तैंतीस लाख दस हजार दो सौ चौंतीस हो गई। राज्यों को राजस्व में कमी की भरपाई के मुद्दे पर चर्चा के लिए gst परिषद की महत्वपूर्ण बैठक वीरवार को शुरू हुई। केंद्र ने राज्यों से राजस्व में कमी की भरपाई के लिए बाजार से कर्ज लेने को कहा है। केंद्र के इस कदम का गैर राजग दलों के शासन वाले प्रदेश विरोध कर रहे हैं। सूत्रों ने कहा कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में माल एवं कर सेवा gst परिषद की इकतालीसवीं बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की गई। इसमें सभी राज्यों के प्रतिनिधि शामिल हुए। बैठक में राज्यों के राजस्व में कमी की भरपाई के मुद्दे पर चर्चा की गई। कांग्रेस और गैर राजग दलों के शासन वाले राज्य इस बात पर जोर दे रहे हैं कि घाटे की कमी को पूरा करना केंद्र सरकार की सांविधिक जिम्मेदारी है। वहीं केंद्र सरकार ने कानूनी राय का हवाला देते हुए कहा कि अगर कर संग्रह में कमी होती है तो उसकी ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। उच्चतम न्यायालय ने बृहस्पतिवार को कहा कि उसके दो हज़ार चार के फैसले पर आरक्षण देने के लिए राज्यों के पास अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों का उपवर्गीकरण करने की शक्ति नहीं है। न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा की अध्यक्षता वाली पांच न्यायाधीशों की पीठ ने कहा कि ईवी चिन्नैया मामले में संविधान पीठ के दो हज़ार चार के फैसले पर फिर से गौर किए जाने की जरूरत है और इसलिए इस मामले को उचित निर्देश के लिए प्रधान न्यायाधीश के समक्ष रखा जाना चाहिए। पीठ में न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी, न्यायमूर्ति विनीत सरन, न्यायमूर्ति एम आर शाह और न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस भी शामिल थे। पीठ ने कहा कि उसकी नजर में दो हज़ार चार का फैसला सही से नहीं लिया गया और राज्य किसी खास जाति को तरजीह देने के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के भीतर जातियों को उपवर्गीकृत करने के लिए कानून बना सकते हैं। कैबिनेट सचिव राजीव गौबा ने बृहस्पतिवार को दस राज्यों तथा केंद्रशासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों और स्वास्थ्य सचिवों के साथ बैठक की और उनसे अपील की कि वे कोरोना प्रबंधन पर विशेष ध्यान देते हुए मृत्यु दर को एक प्रतिशत से कम करें। कैबिनेट सचिव ने महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना, गुजरात, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश और जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिवों और स्वास्थ्य सचिवों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत की। पिछले दो सप्ताह के दौरान कोरोना के कारण हुई मौतों के मामले में नवासी प्रतिशत मामले इन राज्यों के हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के महानिदेशक डॉक्टर बलराम भार्गव, नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल भी इस चर्चा में शामिल हुए। स्वास्थ्य सचिव ने इन सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति की पूरी जानकारी दी। उन्होंने साथ ही इन राज्यों में कोरोना प्रबंधन के प्रयासों से भी अवगत कराया। विदेशी बाजारों से मिले मिश्रित संकेतों के बीच रियल्टी और ऑटो क्षेत्र की कंपनियों में हुई लिवाली के दम पर गुरुवार को बीएसई का sensex उनतालीस दशमलव पाँच पाँच अंक चढ़कर उनतालीस हजार एक सौ तेरह दशमलव चार सात अंक पर और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी नौ दशमलव छह पाँच अंक की मजबूती के साथ ग्यारह हजार पाँच सौ उनसठ दशमलव दो पाँच अंक पर बंद हुआ। घरेलू शेयर बाजारों में वीरवार को लगातार पांचवें दिन तेजी रही। बड़ी कंपनियों की तरह छोटी और मंझोली कंपनियों में भी निवेशकों ने पैसा लगाया। बीएसई का मिड कैप शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत यानी एक दशमलव आठ छह की बढ़त के साथ पंद्रह हजार एक सौ पचपन दशमलव शून्य चार अंक पर और स्मॉल कैप शून्य दशमलव तीन पाँच फीसदी यानी बावन दशमलव एक पाँच अंक की तेजी में पंद्रह हजार पच्चीस दशमलव पाँच एक अंक पर बंद हुआ। बीएसई में कुल तीन हजार छियालीस कंपनियों में कारोबार हुआ, जिनमें से एक हजार चार सौ छह तेजी में और एक हजार चार सौ चौसठ गिरावट में रहीं, जबकि एक सौ पिछहत्तर कंपनियों के शेयरों के भाव स्थिर रहते हुए बंद हुए। sensex वीरवार को मजबूती के साथ उनतालीस हजार दो सौ तिरानवे दशमलव पाँच तीन अंक पर खुला। कारोबार के दौरान उनतालीस हजार तीन सौ छब्बीस दशमलव नौ आठ अंक के दिवस के उच्चतम और तीस हजार छियालीस दशमलव नौ चार अंक के दिवस के निचले स्तर से होता हुआ यह गत दिवस की तुलना में शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत की बढ़त में उनतालीस हजार एक सौ तेरह दशमलव चार सात अंक पर बंद हुआ। sensex की तीस में से तेरह कंपनियां हरे निशान में और शेष सत्रह लाल निशान में रहीं। रेडियो central news की टीम सभी देशवासियों से अपील करती है कि लॉकडाउन से ही कोरोना को रोका जा सकता है। आप घर के अंदर रहकर इस घातक वायरस से बच सकते हैं। जान है तो जहान है। आपका ये कदम आपकी जान के साथ साथ पूरे देश को coronavirus के तांडव से बचा सकता है। इसलिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।